हेलो फ्रेंट स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल टेक्नो जी अप में दोस्तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आप सोनी लीव एप्लिकेशन का जो प्रीमियम है उसको फ्री में अनलोग कर सकते हो दोस्तो इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था इसी टॉपिक पे जिसमें मैंने बताया था कि सोनी लीव एप्लिकेशन का प्रीमियम आप कैसे अनलोग कर सकते हो और उसमें आपको एक email id और password भी दिया था लेकिन उसमें काफी जादा लोगों को problem यह आ रहे थी बोल रहे थे कि यह login नहीं हो रहा है और successfully काम नहीं कर रहा है और कितने सारे लोगों को यह successfully work भी किया था तो इस वीडियो में यह सारे solution आपको बताने वाला हूँ उसी का यह part 2 वीडियो में आप लोगों के लिए बनाना हूँ इसमें आपको ऐसे ऐसे 10 email id बताऊंगा जिससे आप sony lib का premium unlock कर सकते हो तो दोस्तों इस वीडियो को पुरा इंड सक देखेगा है आपको यह वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है तो आईए बताते हैं आपको कैसे आप sony lib application का premium unlock कर सकते हैं available free में और कहां पे आपको ऐसे 10 email id मिलेंगे जिससे आपका यह unlock हो जाएगा sony lib का premium तो आपको क्या करना है सबसे पहले अपने play store में जाकर sony lib application को download कर लेना है अगर आपने download कर लिया है तो बहुत अच्छी बात है उसके बाद आपको क्या करना है आपको कोई भी एक अपना browser open कर लेना है आप google chrome यूज कर सकते हो या फिर uc browser भी यूज कर सकते हो या फिर अपना internet browser भी यूज कर सकते हो तो कोई भी ब्रॉजर आप यूज कर सकते हो तो आपको यहाँ पे सर्च करना है bugme.not.sonylive यहाँ आपको सर्च करना है तो जैसे ही आप इसको सर्च करोगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा और यहाँ पर देखिए live sony.com password bug me not यह आपके सामने आ गया first वाला पर इस पर आपको click कर लेना है ठीक है तो जैसे ही आप इस पर click करोगे तो जैसे ही friends आप यहाँ पर search करोगे bug me not dot sony live तो आपके सामने यहाँ पर नयाप interface open हो जाएगा और open होने के बाद इसको जब आप उपर slide करोगे तो यहाँ पर देख सकते हैं कि आपके सामने जो है यह धेर सारा email id और password यहाँ पर डाला हुआ है तो friends यहाँ पर देखिए first में जो एक email id और password है यही email id और password मैंने आपको part 1 वीडियो में आप लोग को दिया था आपके बाद नीचे देखिए और भी है यहाँ पर email id और password तो ऐसे ऐसे आपको यहाँ पर 10-15 email id और password भी मिल जाएंगे तो आप एक एक करके इसमें से try कर सकते हो जो भी आपका successfully work करें इसको आप यहाँ से try कर सकते हो actually यह email id और password तो मेरा नहीं है लेकिन कोई भला अपना email id और password क्यों देगा तो इससे जरूर उसको कुछ न कुछ फाइदा होता होगा तबी तो वो यह email id और password यहाँ पर इस site पर छोड़ रखा है तो इससे नुकसान I think मुझे ने लगता कुछ होने वाला है तो इसमें से आप एक एक करके जो भी email id आप यूज करना चाते हो आप यूज कर सकते हो और इसमें यहाँ पर देखे फीडबैक भी दिया हुआ है कि 89% success rate देखे यहाँ पर 89% लोगों ने इसको rate दिया कि यह success है काम करता है इसमें 56% लोग इसमें success दिया इसका rating कि यह काम कर रहा है तो यहाँ पर से आप email id कोई भी उठा कर इसमें आप sony live application में email id और password डाले यह आपका work करेगा तो दोस्तो अब आपको अगर कोई problem हो तो आप यहाँ पर आकर कोई भी email जो है यहाँ पर डाल सकते हो डाल कर यहाँ पर check कर सकते हो यहाँ पर जितने भी email id है सब sony live का ही आपको email id और password मिलेगा आप देख सकते हो तो एक्चुली जितने भी question थे वो सारा का answer यहीं है आपको अगर एक email id से work नहीं कर रहा है तो आप दूसरा email id डाल कर यहाँ पर check कर सकते हो और यह ज़्यादा ज़्यादा एक हपता से ज़्यादा नहीं रहता है फिर automatic logout हो यहाँ तो उसको आप फिर से यहाँ डाल करके यह email id डाल कर फिर से आप login कर सकते हो दोस्तों I think कि अब आपको सारा matter समझ में आ गया होगा तो अगर वीडियो अच्छी लगे हो तो वीडियो को like, share और subscribe करना मत बोलना मिलता हूं दोस्तों अब अगले वीडियो में अब तक के लिए जाइंद बंदे मातरम